आज का क्लास इम्पोर्टेंट क्लास है जो कि नंबर सिस्टम से जुड़ा हुआ है। इसमें आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल जो कि मिलेंगे, जो कि Bihar police, NTPC, group D और एनी अदर कंपटीशन एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। क्लास इस प्रकार है, यदि यदि पी फोर पी चार सौ सोलह ग्यारह से विभाजित है तो पी का न्यूनतम प्राकृतिक मान क्या होगा? पी चार सौ सोलह ग्यारह से विभाजित है तो पी का प्राकृतिक मान क्या होगा? पी का प्राकृतिक मान क्या होगा? तो देखिए, सबसे पहले इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक ट्रिक है। एक ट्रिक ये है जो आप एक लाइन बनाएँ, सम संख्या मतलब ये प्रथम संख्या से द्वितीय तृतीय संख्या को जोड़े और द्वितीय संख्या को तृतीय संख्या से जोड़े। तो इस तरह से आपको क्या होगा, पी प्लस वन इन दोनों को करने के बाद इससे माइनस करें किसको, फोर प्लस सिक्स को, फोर प्लस सिक्स को, फोर प्लस सिक्स को अगर आप ये करते हैं तो ये कितना हो जाएगा आपको, ये जो घटने के बाद पी माइनस नाइन हो जाएगा, पी माइनस नाइन हो जाएगा तो P equal to, P equal to nine, P equal to nine. तो इस प्रकार के क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व करें तो पी बराबर कितना हो जाएगा आपको, नाइन। तो यहाँ पर अगर नाइन डालते हैं पी के जगह पे तो ये पूर्णतः विभाजित प्राकृतिक मान ज्ञात होगा, मतलब पूर्णतः विभाजित हो जाएगा और पी का न्यूनतम प्राकृतिक मान नाइन होगा। कितना होगा, नाइन होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, यदि यदि चौंतीस एक्स सिक्सटी एट नाइन से भाज्य हो तो एक्स का मान क्या होगा, एक्स का मान क्या होगा। चौंतीस एक्स सिक्सटी एट से नौ से विभाज्य हो तो एक्स का मान क्या होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसका जवाब आप लोग जरूर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, जो जितना भी मान है इसको ऐड कर देंगे। जितना भी मान है, जैसे कि three plus four plus x plus six plus eight, इसको करने के बाद हमको टोटल कितना आया, twenty one plus x, twenty one plus x. अब यहाँ पर हम क्या एक्स की जगह पर कौन सा मान रखेंगे, जो न्यूनतम कौन सा मान रखेंगे जो नाइन से विभाजित हो जाए। तो यहाँ पर इक्कीस है तो सात डालेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। छः डालेंगे तो सत्ताईस, तो नौ तिया सत्ताईस करता है। इसका मतलब है जो अगर हम इक्कीस एक्स के जगह पर छः डालते हैं तो ये सत्ताईस हो जाएगा, तो नौ तिया सत्ताईस, तो ये पूरी तरह से कट जाता है। ये पूरी तरह से कटने के बाद इसका मतलब क्या हो गया, एक्स का मान बराबर नाइन। तो x का मान बराबर सिक्स, सॉरी एक्स का मान बराबर सिक्स, नाइन से विभाजित होता है तो एक्स बराबर सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ था यदि चौंतीस एक्स सिक्सटी एट नाइन से विभाजित हो तो एक्स का मान क्या होगा, एक्स का मान सिक्स होगा। ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व करें। ऐसे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, जो कि देखिए R R B N T P C दो हज़ार सोलह में पूछा हुआ क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन पूछे हुए क्वेश्चन सही है, जिसको मैं रिवीजन आप लोगों को करा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x तथा y संख्या छः सौ उनहत्तर एक्स वाई के दो अंक इस प्रकार है कि संख्या 80 से पूर्णतः विभाजित हो जाती है तो x plus फोर का मान क्या होगा। यहाँ पर सिंपल x प्लस फोर का मान पूछ रहा है, x प्लस फोर का मान पूछ रहा है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, 80 को दो भागों में बांटिए, तो 80 का दो भाग क्या होगा, दस गुने आठ, दस गुने आठ। इसका मतलब क्या है, अगर इस संख्या को, इस संख्या को 10 से विभाजित होने के लिए लास्ट में जीरो होना अनिवार्य है, पूर्णतः विभाजित होने के लिए 10 लास्ट में जीरो होना अनिवार्य है। तो इसका मतलब क्या होता है, y के जगह पर जीरो पड़ेगा, इसका मतलब y के जगह पर जीरो पड़ेगा। तो six six nine nine x and zero, यहाँ पर जीरो पड़ेगा। अब इस संख्या को आठ से विभाजित होने के लिए, इस संख्या को आठ से विभाजित होने के लिए x में कौन सा मान डालना पड़ेगा, x में कौन सा मान डालना पड़ेगा, जो x के कौन से मान डालेंगे जो ये आठ से पूर्णतः विभाजित हो जाए। X में कौन सा मान डालेंगे जो ये आठ से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले काट ही के देख लेंगे, बहुत आसान है, पच्चीस सेकंड में हम कर सकते हैं। तो यहाँ पर वैसे हम काट के आप देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर सिक्स डालेंगे, सिक्स डालेंगे तो ये आठ से पूर्णतः विभाजित हो जाएगा। तो इसका मतलब है जो six six nine six zero ये आपको अस्सी से पूर्णतः विभाजित ये अंक हुआ। हमको लेकिन ये नहीं पूछ रहा था, हमको पूछ रहा था x बराबर सिक्स यहाँ पर निकल गया, तो x प्लस फोर कितना होगा, तो कितना हो जाएगा सिक्स प्लस फोर यानी कि दस, यानी कि दस हो जाएगा। यहाँ पर आपका आंसर होगा दस, यहाँ पर आपका आंसर कितना हो जाएगा दस। ठीक है, इसका आंसर होगा दस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको हर बार पूछा जाता है। आप देखिए इस प्रकार के क्वेश्चंस हमेशा आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। निम्नलिखित संख्याओं में से कितनी संख्याएं 175 से पूर्णतः विभाजित होती है, 175 से पूर्णतः विभाजित होती है। तो सबसे पहले, सबसे पहले इसमें एक काम करेंगे, ये सब क्वेश्चन टाइमलेस क्वेश्चन है, तो इसमें एक काम फटाक से हमको करना चाहिए, वो काम है बहुत महत्वपूर्ण ट्रिक्स इसमें है। 175 का आप सबसे पहले गुणन गुणनखंड कर लीजिए, 175 का गुणनखंड कर लीजिएगा तो आपको पाँच गुने पाँच गुने सात मिलेगा, पाँच गुने पाँच गुने सात मिलेगा, पाँच गुने पाँच गुने सात मिलेगा, ठीक है। इसका मतलब है इसमें से जो भी संख्या पाँच और सात से विभाजित है, इसमें से जो भी संख्या पाँच और सात से विभाजित होगी, इसमें से जो भी संख्या पाँच और सात से विभाजित होगी वह पूर्णतः विभाजित होगी, वह 175 से पूर्णतः विभाजित होगी। तो इसमें देखिए, इसमें आपको सबसे पहले विभाजित होगी 875, 875 आपको सात और पाँच दोनों से विभाजित हो जाएगा। नेक्स्ट होगा आपको पूर्णतः विभाजित 1575, कौन सा होगा? 1575, 1575 भी आपको आठ और सात दोनों से विभाजित हो जाएगा। उसके बाद आपको छब्बीस सौ पच्चीस, छब्बीस सौ पच्चीस आपको आठ और पाँच, सात और पाँच दोनों से विभाजित होगा। उसके बाद हो जाएगा आपको तैंतीस सौ पच्चीस, तैंतीस सौ पच्चीस, तैंतीस सौ पच्चीस। यहाँ पर तो मैं लिख दिया हूँ, लेकिन आपको थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा, थोड़ा सा काट खुट करना पड़ेगा, तो वो काम आप एक नंबर के लिए यहाँ रिजल्ट बनता है और बिगड़ता है, तो ये काम आप लोग कर ही सकते हैं, ठीक है। आप लोग को तरीका बता दिया हूँ, तरीका एक बार फिर से समझ लीजिए। इस प्रकार के क्वेश्चन आए जो किसी से भी कितनी पूर्णतः विभाजित हो, तो उसको सबसे पहले छोटा करने की कोशिश, क्योंकि अगर 175 से आप काटने चले जाइएगा तो काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाएगा, गुना भाग हो जाएगा। तो इसलिए सीधा सीधी ट्रिक लगाइए जो आपको उससे कटना चाहिए। तो यहाँ पर क्या दिमाग है, यहाँ पर एक दिमाग ये है, पाँच से तो सारे कट रहा है, पाँच से अप्रॉक्सली पूरा कट रहा है, तो हम पाँच से नहीं काटेंगे, पाँच है लास्ट में जीरो है, इसका मतलब तो पाँच से पूरा पूरी कट रहा है, पाँच से हम नहीं काटेंगे, सात से काटेंगे। सात से जो जो अंक हमारा कट गया इसका मतलब वो 175 से पूर्णतः विभाजित है। ये स्पेशल ट्रिक है, ये ट्रिक आपको दिमाग में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कर, कर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित संख्याओं में कितनी संख्या है 175 से पूर्णतः विभाजित है। ये क्वेश्चन डबल हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फोर नंबर क्वेश्चन, एक सेकेंड, यहाँ पर तीन हो गया था, एक हो गया, दो हो गया, चलिए एक दो तीन चार हो गया, चार मतलब ये नम, ये क्वेश्चन दोबारा गया था। लास्ट क्वेश्चन है आज का हम लोगों का। देखिए ये क्वेश्चन है नाइन का power nineteen plus six plus six, आठ से विभाजित करने पर शेष कितना बचेगा, शेष कितना बचेगा। तो इसमें एक दिमाग आप ऐसे लगाइए, आठ से इसको विभाजित करिए तो कितना बच रहा है, एक बच रहा है। अगर आठ से नाइन को हम विभाजित करेंगे तो एक बच रहा है, एक का पावर नाइनटीन अगर हम रखेंगे और प्लस सिक्स, तो एक का पावर नाइनटीन एक के हो जाएगा, तो plus six equal to seven. तो इसका इस तरह के क्वेश्चंस को इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। सीधा सीधे एक क्वेश्चन से भाग करिए, भाग करने के बाद एक बच रहा है उसको आप ऐड कर दीजिए, इसका मतलब वो शेष बच रहा है, तो इसमें सात आंसर होगा। इस तरह के क्लास देखने के लिए मैथ के इंपॉर्टेंट ट्रिक्स, जीके के इंपॉर्टेंट ट्रिक्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें, बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। और और सारे भी क्लास में डालता रहता हूँ जो कि आप लोगों को देखना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपको नंबर सिस्टम से ये जुड़ा हुआ था। तो क्लास अच्छा लगा हो, सेशन अच्छा लगा हो तो दिल से लाइक करें और सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप दूसरे को शेयर करेंगे तो वो भी क्लास को देखेंगे और मुझे भी एनर्जी मिलेगी जो हम मेरा व्यू जा रहा है, मैं बच्चा पढ़ रहा है, तो अच्छा लगेगा मुझे भी और मैं भी और मेहनत करूँगा आप लोगों के पीछे। तो चलिए आज का क्लास इसी पर एंड करते हैं। Thank you so much.